भारत में गर्मी तीवर हो सकती है, लेकिन यह देश के कुछ बहतरीन स्थलों का पता लगाने का एक शांदार अफसर भी प्रदान करती है. उत्तर भारत की पहाडियों से लेकर दक्षिन के समुद्र तटों तक भारत में सब के लिए कुछ नकुछ है. हमारे चैनल में आपका स्वागत है, जहां हम दुनिया भर के विभिन स्थलों और संस्कृतियों का पता लगाते हैं. आज हम धारत के टॉप दस सर्वश्रिष्ट ग्रिश्म कालीन स्थलों पर एक नजर डालने जा रही हैं, जो गर्मी को मात देने और एक शांदार छुट्टी बिताने के लिए एक दम सही हैं. गोवा हमारा पहला गंतव्य गोवा है, जो अपने आश्चर्यजनक समुद्र तटों और जेट स्कीन, पैरासिलिंग और केले की नाव की सवारी जैसी जल क्रीडा गतिविधियों के लिए जाना जाता है. गोवा का एक सम्रिद्ध हितिहास और संस्कृती भी है, जिसमें कई चर्च, मंदिर और किले हैं. मनाली आगे मनाली है, हिमाचल प्रदेश का एक सुरमय हिल स्टेशन जो रोमाच और प्राकृतिक सुन्दर्ता का एक आदर्ष मिश्रन प्रदान करता है. प्रेकिंग और सासिक खेल जैसे पैरा ग्लाइडिंग और रिवर राफ्टिंग यहां की लोगप्रिय गतिविधिया है. यह शहर बर्फ से धकी चोटियों, हरे भरे जंगलों और ज़रनों से खिरा हुआ है. शिमला प्रेकिंग और कैम्पिंग जैसे सासिक खेल भी यहां लोगप्रिय है. उटी दक्षिन भारत की ओर बढ़ते हुए, हमारा अगला गंतव्य उटी है, जो तमिलनाडु का एक शान्थ हिल स्टेशन है, जो अपने चाय बागानों, वनस्पती उध्यानों और वन्यजी अभ्यारणियों के लिए प्रसिध है. यह शहर नीजिरी परवत के आश्चर्यजनक द्रिश्य प्रस्तुत करता है, और शान्थी पूर्ण छुट्टी चाहने वालों के लिए एक दम सही है. दार्जिलिंग दार्जिलिंग पश्चिन बंगाल का एक आकर्शक हिल स्टेशन है, जो अपने चाय बागानों और हिमालय के मनोरम द्रिश्यों के लिए प्रसिध है. यह शहर हिमालय परवता रोहन संस्थान और पीस पैगोडा जैसे कई सांस्कृतिक और एतिहासिक आतर्शनों का भी घर है. प्रेकिंग और रॉक क्लाइमडिंग जैसे सांसिक खेल भी यहां लोग प्रिय है. लेहल लगदाख यदि आप कुछ और सांसिक कार्य की तलाश में हैं, तो लेहल दाख आपके लिए एक आदर्श स्थान है. यह भारत के सबसे उत्तरी भाग में एक उच्च उचाई वाला रेगिस्तान है, जो अपनी आश्चर्य जनक प्राकृतिक सुन्दर्ता, सांसिक खेलों और सांस्कृतिक आकर्शनों के लिए प्रसिद्ध है. प्रेकिंग, रिवर राफ्टिंग और माउंटेन बाइकिंग यहां की लोग प्रिय गतिविधिया है. मुननार मुननार केरल का एक शांत हिल स्टेशन है, जो अपने चाय बागानों, वन्यजीव अभ्यारणियों और प्राकृतिक सुन्दर्ता के लिए प्रसिद्ध है. यहां शहर पश्चिमी घाटों के लुभावने द्रिश्य प्रस्तुत करता है, और उन लोगों के लिए एक दम सही है, जो एक शांतिपूर्ण छुट्टी चाहते हैं. कूर्ब कैम्पिंग और रिवर राफ्टिंग यहां की लोगत्रिय गतिविधिया है. यहां शहर कई सांस्कृतिक और एतिहासिक आकर्शनों का भी घर है, जैसे मदिकेरी किला और नामद रोलिंग मठ, अंडमान वनोकोबार द्वीप समू. अंडमान और निकोबार द्वीप समू बंगाल की खाड़ी में द्वीपों का एक समू है, जो मुख्य भूमी की चिल्चिलाती गर्मी से एक परिपून राहत प्रदान करता है. द्वीप अपने समूद्र तटों, साफ पानी और स्नॉर्कलिंग, स्कूबा डाइविंग और पैरासिलिंग जैसी जलक्रीडा गतिविथियों के लिए प्रसिद्ध है. यह द्वीप कई एतिहासिक और सांस्कृतिक स्थलों का भी घर है, जैसे सिल्यूलर जेल एक आपनिवेशिक जेल जिसने स्वतंत्रता के लिए भारत के संधर्ष में महत्वपून भूमिका निभाई थी. रिशिकेश अंतिम लेकिन कम से कम उत्तराखंड में गंगा नदी के तड़ पर स्थित एक पवित्र शहर रिशिकेश नहीं है. यह शहर अपने आध्यात्मिक महत्व के लिए जाना जाता है और यहां कई आश्रम और योग केंद्र हैं. एडवेंचर स्पोर्ट्स जैसे रिवर राफ्टिंग, बंजी जंपिंग और कैम्पिंग भी यहां लोग प्रिय हैं. तो ये थे भारत में हमारे टॉप दस सर्वश्रिष्ट ग्रिश्म कालीन गंतवय. इन में से प्रत्येक गंतवय का अपना अनूठा आकर्शन है और सभी के लिए कुछ न कुछ प्रदान करता है. चाहे आप रोमाच, विश्राम या सांस्कृतिक विसर्जन की तलाश कर रहे हो, भारत में यह सब है. तो अपने बैग पैग करें और इस गर्मी में भारत की सुंदर्ता का अनूबेशन करें. हमें टिपपणियों में बताना न भूलें कि आप किस गंतवय पर जाने के लिए सबसे अधिक उतसाहित हैं. देखने के लिए धन्यवाद और हम आपको अगले विडियो में देखेंगे.